Hello friends, welcome back to my channel learning hub by DK. मेरा नाम है Deepak कहार। आज का हमारा टॉपिक है
excel में नोट काउंटिंग calculator कैसे बनाते हैं।
आज मैं आपको आगे बताने वाला हूँ ये कैसे करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe और bell icon को दबाकर ऑल पर जरूर क्लिक करें ताकि हमारा आने वाला वीडियो का notification आपको तुरंत मिल सके, जिससे हम आपके लिए और बेहतर वीडियो बना सकें। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें, हम इससे आपके लिए और बेहतर बेहतर वीडियो बना सकें। तो आइए फ्रेंड्स, टाइम को वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे कि excel में नोट काउंटिंग के लिए calculator हम कैसे बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर नोट हमारे पास कम संख्या में होते हैं तो हमें कैलकुलेट करना बहुत आसान होता है, बट यदि हमारे पास नोट की काउंटिंग बहुत ज़्यादा होती है तो हमें उसे काउंट करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने के लिए मैंने यहाँ पर नोट कैलकुलेशन का calculator बनाने जा रहा हूँ। इसे हम excel में कैसे बनाते हैं ये मैं आज आपको सिखाऊंगा। सबसे पहले आप स्क्रीन पर देखिए, मैंने यहाँ पर पहली रो में नोट calculator टाइप किया हुआ है। नोट calculator टाइप करने के बाद पाँच से छः रो में हम यहाँ पर, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, A B C D E F G तक मैंने यहाँ सेलेक्ट करने के बाद मर्ज एंड सेंटर पर जाकर इसे हम मार्जिन सेंटर कर देते हैं और उसके बाद हमने यहाँ पर साइज़ का बढ़ा लिया है। इसका साइज़ हम यहाँ पर 24 ले रहे हैं और उसके बाद हम यहाँ पर इसे बोल्ड कर देते हैं। बोल्ड करने के लिए हम यहाँ पर कंट्रोल प्लस बी का यूज़ करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर सेकेंड रो में हमने यहाँ पर टाइप किया हुआ है रुपीज़ पर नोट। यहाँ पर कितने के नोट हमारे होंगे वो हम यहाँ पर टाइप करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर दो सेल को मर्ज करते हुए मर्ज एंड सेंटर पर जाकर उसका है तो हमारे सामने दो सेल मर्ज हो जाते हैं और उसका साइज़ हम बढ़ा कर लेते हैं और उसे कंट्रोल प्लस बी से बोल्ड कर देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट दो सेल को अगेन सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर नंबर ऑफ नोट्स एंटर करते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर इसका साइज़ बढ़ाकर 14 कर देते हैं और इसे हम कंट्रोल प्लस बी से बोल्ड कर देते हैं। उसके बाद हम अगेन यहाँ पर तीन सेल सेलेक्ट करेंगे। तीन सेल सेलेक्ट करते हुए हम यहाँ पर मर्ज एंड सेंटर पर क्लिक करते हैं तो हमारे तीन सेल यहाँ पर एक सेल में कन्वर्ट हो जाते हैं और हम यहाँ पर अमाउंट टाइप करते हैं। अमाउंट टाइप करने के बाद अगेन हम यहाँ पर साइज़ इसका 14 करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर इसे कंट्रोल प्लस से कंट्रोल प्लस बी से बोल्ड कर देंगे। उसके बाद आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हमारे सामने नोट का calculator लिखा हुआ आ रहा है और रुपीज़ पर नोट आ रहे हैं, नंबर ऑफ़ नोट आ रहे हैं और अमाउंट आ रहा है। उसके बाद हम यहाँ पर हर सेल में मर्ज एंड सेंटर करते हुए मर्ज एंड सेंटर करेंगे और उसके बाद हमें कॉपी करते हुए जहाँ तक हमें चाहिए है वहाँ तक हम यहाँ पर कंट्रोल प्लस वी से पहले कंट्रोल प्लस सी से कॉपी करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर जहाँ तक हमें ये सेल एक से चाहिए है वहाँ तक हम इसे कंट्रोल प्लस सी करने के बाद मर्ज एंड सेंटर कर देते हैं और कंट्रोल प्लस वी कर देते हैं। इस तरह से हमारे सारे सेल, जैसा कि हमने यहाँ पर रुपीज़ पर नोट में सेल, दो सेल को मर्ज करके बनाया था, तो इस तरह से हम यहाँ पर कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद हमने यहाँ नंबर ऑफ नोट के भी बनाए हुए थे और अमाउंट का भी बनाया हुआ था। इस तरह से हमने सब सारे सेल को हमने कॉपी कर दिया है। उसके बाद हम रिपीट पर नोट में 2000 का नोट लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर उसके जस्ट नीचे 1000 का नोट लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर 500 का नोट लेंगे और उसके बाद 200 का नोट लेंगे और उसके बाद फिर हम 100 का नोट लेंगे। फिर अगेन हम यहाँ पर 50 rupees, twenty rupees, ten rupees and five rupees लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर कॉइन्स लेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पर सारे नोट का डिस्क्रिप्शन हमने यहाँ पर टाइप कर दिया है। रुपीज़ पर नोट के हिसाब से जो होंगे वो हमने यहाँ पर एंटर कर दिए हैं। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि आगे कैसे प्रोसेस करनी है। उसके बाद हम यहाँ पर नंबर ऑफ़ नोट लेंगे। नंबर ऑफ़ नोट में मैंने यहाँ पर 2000 के सामने एक टाइप कर दिया है और हम चाहते हैं कि 2000 के सामने अगर जैसे हमने हमें एक टाइप किया हुआ है और उसके बाद अमाउंट में ये ऑटोमेटिकली मल्टीप्लाई होकर हमारे सामने आ जाए, तो इसके लिए हम यहाँ पर फॉर्मूला लगाएंगे। फॉर्मूला मैंने यहाँ पर लगाया हुआ आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। यहाँ पर हम अमाउंट के जस्ट नीचे इक्वल प्रेस करने के बाद ए थ्री टाइप करने के बाद इंटू सी थ्री टाइप करते हैं और उसके बाद हम एंटर की प्रेस करते हैं तो हमारे सामने 2000 लिखा हुआ आंसर आ जाता है। उसके बाद हम अगेन यहाँ पर 1000 के लिए इंटू वन करेंगे। उसके लिए हम यहाँ पर इक्वल प्रेस करने के बाद A four into C four type करने के बाद एंटर की प्रेस करते हैं तो हमारे सामने 1000 आंसर आ जाता है। इसी तरह से हम यहाँ पर A five into C five multiply करके एंटर की प्रेस करते हैं तो हमारे सामने आंसर आ जाता है। इसी तरीके से हम यहाँ पर 200 हंड्रेड इंटू वन करेंगे तो हमारे सामने 200 आंसर आ जाएगा। इस तरह से हम यहाँ पर 100, 50, 20, 10, 5 इस तरह से हम यहाँ पर आंसर करते जाते हैं तो हमारे सामने आंसर आते जाते हैं और अमाउंट का टोटल हमारे सामने होते जाता है। इसके बाद हम यहाँ पर 50 को कॉपी करते हुए नीचे लास्ट फाइव के नीचे तो कॉइन्स तक कॉपी कर देते हैं और हमारे सामने आ जाता है आंसर। अभी जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि यहाँ वैल्यू वैल्यू ज़ीरो आ रही है, जैसे ही हम अमाउंट एंटर कर रहे हैं तो अमाउंट ऑटोमेटिकली ले रहा है। उसके बाद हम नंबर ऑफ़ नोट्स में सबसे लास्ट में कॉइन के जस्ट नीचे यहाँ पर हम टोटल टाइप करेंगे। टोटल टाइप करने के बाद मैंने यहाँ पर ऑल्ट प्लस इक्वल प्रेस करते हैं तो हमारे सामने सारे अमाउंट का टोटल हो जाता है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हमारे सामने सारे अमाउंट का टोटल हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ पर आगे स्क्रीन पर इसका साइज़ बढ़ा देंगे। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हमने सारा साइज़ बढ़ा दिया है। और उसके बाद हम यहाँ पर, हमने यहाँ पर 2000 के नोट से लेके 500 नोट तक का हमने यहाँ पर बढ़ा दिया है। उसके बाद हम यहाँ 5 के नीचे, यहाँ पर हमने 5 को 5 1 इंटू फाइव को कॉपी करके नीचे जस्ट नीचे पेस्ट कर दिया है, क्योंकि हमें सारे सेल एक से चाहिए हैं। उसके बाद हम यहाँ पर 5 के जस्ट नीचे हमने यहाँ पर कॉइन्स लिखा हुआ है। कॉइन्स लिखने के बाद हम यहाँ पर फॉर एग्जांपल समझ लेते हैं कि हमने यहाँ पर 10 के नोट लिखे हुए हैं, 10 की चेंज हमारे पास है। और उसके बाद हम यहाँ पर इक्वल अमाउंट वाले कॉलम में इक्वल प्रेस करने के बाद सी ट्वेल्व प्रेस कर देते हैं और उसके बाद कॉइन के जस्ट नीचे टोटल अमाउंट टोटल लिखते हैं। और उसके बाद हम यहाँ पर अमाउंट वाले कॉलम के सबसे लास्ट में जहाँ हमें टोटल चाहिए है वहाँ पर हम ऑल्ट प्लस इक्वल प्रेस करते हैं तो हमारे सामने तो अमाउंट का टोटल आ जाता है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पर अमाउंट का टोटल कर दिया है। उसके बाद हम यहाँ पर टोटल और अमाउंट वाले सेल को सेलेक्ट करते हुए साइज़ बढ़ा कर लेते हैं। और उसके बाद हम यहाँ पर, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पर calculator, नोट calculator वाले सेल को सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर उसका कलर चेंज करेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पर उसका कलर ग्रीन कर दिया है, जो कि देखने में काफ़ी हमारा अच्छा सुंदर दिखने लगा है। उसके बाद हम यहाँ पर यदि कलर चेंज करना चाहते हैं तो हम यहाँ कलर भी चेंज कर सकते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि पहले मैंने ग्रीन कलर लिया हुआ था, उसके बाद मैंने यहाँ पर रेड कलर कर दिया है। उसके बाद हम यहाँ पर लास्ट में भी रेड कलर कर दिया है। उसके बाद हम यहाँ पर नंबर ऑफ़ नोट्स वाले कॉलम में कलर करेंगे। कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि आप अपने अकॉर्डिंग कलर चूज़ कर सकते हैं और कलर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने नंबर ऑफ़ नोट में दूसरा कलर लिया हुआ है, यहाँ पर मैंने ये कलर सेलेक्ट कर दिया है। उसके बाद हम यहाँ पर अमाउंट वाले कॉलम में कलर चेंज करेंगे। अमाउंट वाले कलर में चेंज करने के लिए हम यहाँ पर अमाउंट से लेकर जो हमारा टोटल के ऊपर वाला सेल है वहाँ तक हम इसे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर इसका कलर अपने अकॉर्डिंग रख पसंद करते हुए कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ स्क्रीन पर देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पर इसका ग्रीन कलर लिया हुआ है। इस तरह से हमारा ये कलर भी चेंज हो सकता है। आप ये ज़रूरी नहीं है कि आप अपने यही कलर सेलेक्ट करें, आप अपने चॉइस के हिसाब से भी कलर चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर नोट, स्टार्टिंग नोट से लेकर हम पूरी शीट को सिलेक्ट करते हैं और ऑल बॉर्डर पर जाकर क्लिक करते हैं, जैसे ही हम ऑल बॉर्डर पर जाकर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने ये सारी बॉर्डर बन जाती है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि देखने में कितना आकर्षक दिख रहा है। इस तरह से आप अपने अकॉर्डिंग सारी शीट को कलरफुल अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं और यहाँ पर नोट ईजिली तरीके से चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पर 2000 का एक नोट लिया हुआ था, हज़ार रुपये का एक नोट लिया था। ये कैलकुलेशन हमने यहाँ पर ऐसा बनाया हुआ है। यहाँ पर A three into C three का कैलकुलेशन आ रहा है और यहाँ पर सेकंड कॉलम में A four into B four. यदि हम यहाँ पर दो हज़ार के नोट के सामने यहाँ पर दो टाइप करते हैं तो हमारा, देखिए आप यहाँ पर स्क्रीन पर ये हमारा कैलकुलेशन भी चेंज हो रहा है और हमारे टोटल वाले कॉलम के जस्ट सामने हमारा अमाउंट भी इंक्रीज हो रहा है। अकॉर्डिंग टू कैलकुलेशन हमारा ये कैलकुलेशन जो है सारा चेंज हो रहा है क्योंकि यहाँ पर हमने सम का फॉर्मूला एप्लीकेबल किया हुआ है। इस तरह से ये आपको एक बार बनाना पड़ेगा और आप इसमें बार बार कैलकुलेशन कर सकते हैं। इसके लिए आप हमें, आपको यहाँ पर बार बार नोट चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ आपको यहाँ पर नंबर ऑफ नोट में आपके नोट कितने हैं वो यहाँ पर आपको काउंट करना और टाइप करना है। उसके बाद ये सारा कैलकुलेशन ऑटोमेटिकली कर लेगा और हमारे सामने टोटल अमाउंट कितना हुआ है उसका टोटल भी हमारे सामने निकल कर आ जाएगा। फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें।
फ्रेंड्स, अगर आप जबलपुर में टैली प्लस GST सीखना चाहते हैं तो हमारे नए बैच प्रारंभ होने जा रहे हैं। प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो हमारे नए बैच स्टार्ट होने जा रहे हैं, जिसमें एक बैच में मात्र पाँच स्टूडेंट रहेंगे और इंग्लिश ना बोल पाने पर पैसे रिफंड करने की फुल गारंटी है। और हमारा जो हाईएस्ट रिव्यूज़ हैं आप गूगल पर सर्च कर सके देख सकते हैं। आप हमारे एक बैच में पाँच स्टूडेंट देख ही रहेंगे और इससे ज़्यादा स्टूडेंट नहीं रहते हैं। सबके लिए हमने सेपरेट बैच बनाए हुए हैं जिससे आप टैली सीख सकते हैं, इंग्लिश सीख सकते हैं और जॉब इजी तरीके से पा सकते हैं। आपको यहाँ पर टैली में बेसिक से लेके आपको GST तक प्रॉपर तरीके से पूरा फुल नॉलेज दिया जाएगा। यदि आप सीपीसीटी करना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से सीपीसीटी कर सकते हैं। यदि आप हमारे यहाँ से पीजीडीसी करना चाहते हैं तो पीजीडीसी भी कर सकते हैं। और यदि आप नॉर्मल basic excel सीखना चाहते हैं, एडवांस excel सीखना चाहते हैं और टैली सीखना चाहते हैं प्लस GST, तो हमारे यहाँ से प्रॉपर तरीके से कर सकते हैं। प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।